Hello everyone, welcome back to literature Sarthi. आज का जो हमारा टॉपिक है वो Uttarakhand lecturer screening exam point of view से बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है। तो ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए आज के टॉपिक पे हम आते हैं। आज का टॉपिक है हमारा शिक्षा का अधिकार। तो बच्चे किसी भी देश की सर्वोच्च संपत्ति हैं और ये संभावित मानव संसाधन है। वास्तव में शिक्षा जो एक संवैधानिक अधिकार था, शुरू में अब एक मौलिक अधिकार का दर्जा प्राप्त है। अधिकार की शिक्षा के लिए विकास इस तरह से हुआ कि भारत के संविधान की शुरुआत शिक्षा का अधिकार अनुच्छेद 41 के तहत नीति निर्देशक सिद्धांतों के तहत मान्यता दी गई थी, जिसके अनुसार अनुच्छेद 41 के अनुसार राज्य अपनी आर्थिक क्षमता और विकास की सीमाओं के भीतर शिक्षा और बेरोजगारी, वृद्धावस्था, बीमारी और विकलांगता के मामले में सार्वजनिक सहायता करने के लिए काम करते हैं और सही हासिल करने के लिए प्रव्यवस्था करने और नाहक के अन्य मामले चाहते हैं। मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा का आश्वासन राज्य के नीति निर्देशक अनुच्छेद 45 जो इस प्रकार चलाता है के तहत सिद्धांतों के तहत फिर से किया गया। राज्य के लिए प्रदान करने का प्रयास 10 साल की अवधि के भीतर होगा। मुफ्त और अनिवार्य शिक्षा के लिए इस संविधान के सभी बच्चों के लिए प्रारंभ से जब तक वे 14 वर्ष के आयु पूर्ण नहीं करें। इसके अलावा शिक्षा प्रदान करने के साथ 46 लेख भी संबंधित जातियों अनुसूची करने के लिए जनजातियों और समाज के अन्य कमजोर अनुसूची। तथ्य यह है कि शिक्षा का अधिकार तीन लेख में किया गया है। साथ ही संविधान के भाग चार के तहत निपटा बताते हैं बताते हैं कि कैसे महत्वपूर्ण यह संविधान के निर्माताओं द्वारा माना जाता है। उनतीस लेख और आलेख शिक्षा के अधिकार के साथ तीस समझौते और अब हम अनुच्छेद 21 ए हैं जो एक मजबूत तरीके से आश्वासन देता है। 2002 में संविधान छियासीवें संशोधन में अधिनियम शिक्षा के अधिकार के माध्यम से एक मौलिक अधिकार के रूप में पहचाना जाने लगा और लेख 21 ए इसलिए सम्मिलित होना जिसमें कहा गया कि राज्य के रूप में इस तरीके के विधि द्वारा निर्धारित कर सकते हैं और 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों को अनिवार्य और मुफ्त शिक्षा शिक्षा प्रदान की जाएगी। यह अंततः उन्नी कृष्णन जेपी वी आंध्र प्रदेश, राज्य आंध्र प्रदेश की शिक्षा को एक मौलिक अधिकार में लाने का निर्णय लिया, किया गया। और इसके बाद भी यह संघर्ष शामिल रहा, जिसमें अनुच्छेद 21 ए के बारे में लाने के लिए और बाद में शिक्षा का अधिकार अधिनियम, इसलिए आरटीई अधिनियम के लिए एक कच्चा मसौदा विधेयक 2005 प्रस्ताव किया गया। तो इस तरह से हम समरी के रूप में जान लेते हैं कि संविधान के छियासवें छियासीवें संशोधन अधिनियम 2002 द्वारा 21 ए जोड़ा गया और जो यह प्रावधान करता है कि राज्य विधि बनाकर 6 से 14 वर्ष के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य के लिए अपबंद करेगा और इस अधिकार को व्यवहारिक रूप देने के लिए संसद में निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 पारित किया गया, जो 1 अप्रैल 2010 को लागू हुआ। इस अधिनियम में 7 अध्याय और 38 खंड हैं। इस अधिनियम के अंतर्गत 6 से 14 वर्ष के लगभग 22 करोड़ बच्चों में में से 92 लाख बच्चे विद्यालय नहीं जा पाते, जिनकी शिक्षा के लिए 1.71 लाख करोड़ रुपए की 5 वर्षों में आवश्यकता होगी और जिसमें से पच्चीस हज़ार करोड़ करोड़ रुपए वित्त आयोग राज्य को देगा। तो इस तरह से हमने जाना शिक्षा का अधिकार। तो I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर ये पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल Literature Sarthi को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and bye bye.